नमस्कार रामरामसा सातियों आज के इस वीडियो में केई किसान भाईयों के कमेंट आये कि हमारा सिंचाई से कपाश की खेती कैसे करें कि तो शादियों आप हमारे सात लाश्ट तक बने रहे और यह वीडियो है वह आप लाश्ट तक जरूर देखें तक आपको पूरी पूरी डीटेयल है वह बताऊँगा शुरू से लेकर लास्ट तक कि इसमें ये फुमारा सिंचाई करते हैं तो फुमारा सिंचाई से इसमें कपाश कितनी होती है और क्या-क्या सुईदा है तो सबसे पहले अपन ये 20-20 पुट के पाइप लाइन है वो डालेंगे और ये देखो जो ये पाइप लाइन डाल दी और इसके हर एक पाइप के एक फुमारा लगाना है और स्वर्वाद में जो इपन माट है वो सीमा है उनके पास में डबल हुमारा लगाना य आप यह देख रही हों दोप हुमारा है और यmaybe ढkle पाली निकालने के बाद में जो ये डबल फर्मा से ये पालीया निकाल लिया और इन पालीयों के पांच से छे अंगुल यानि चार से पांच इंच जो पाली है इन उप पर उन से चार पांच अंगुल नेच बीज़ की रोपई करते हैं और उसके बाद में रोपई करने के बाद में ये pipe plan लगा के और इसमें ये फुवारा सिंचई होती है तो जो खेट की सिमा के पास में है वो line तो आपको तीन से सर्थ 3-4 गंटा चलानी है जो सर्वाद की line है पेली line और उसके बाद आप इनको ड़ाई से तीन गंटा चला सकते हो और आप बीज है वो ये रोपना है आप अपनी जो सेत्र के इस्याफ से जो बीज काम लेते हो ले सकते हो और मैंने तो ये पिछली साल ये बीज रोपई की थी जो यूएस एकॉन का बीज है हमारे सेत्र में अच्छी पेदावाद दीथी और होती है आप अपने सेत्र की इस्याफ से अपना कापाश का बीज ले सकते हो इसमें विशे इस रोपई का ध्यान रखना है तिन चार दिनों के बाद में कई कई आपको ये बीज अंपुरनित होते होगए दिक्वरेंगे. तो उसमें आपको ये लाइन है वो एक से टेश गुटा वापस चलानी है. जो ये बीज है वो पूरा आशनी के निकल सेके. और ये आप हमवारा सिंचाई एक से डेट गंटा ये आप तेन चार दिन के बाद में इसमें चलते हो तो ये सातियों एक तो आपको इसमें सिंचाई है वो पानी की मतलब बहुत ज़्यादा खपतनी होगी पानी कम लगेगा और इसमें सुविधा भी है कि आप इसमें समय समय पर जो आप जितना पानी सिंचाई करना चाहते हो उतना कर सकते हो अब बात करेंगे भीज की भीज की रोपई आपको डेल से दो पुट जो पॉद्दा से पॉद्दा की दूरी रखणी है और जो लैंग से लैंड की दूरी है वो तो इनकी यो निकाली थी पर्मे से ये जो डोरी निकाली हुई है तो यह फिक्स हो गई तो यही दूरी रहगी इनके इसमें आप टेक्टर से वापस हरनी आराम से कर सकते हो जो आप वहाद से करपतवार निकालना पड़ता है मजबूर लाके या खुद आप करते हो तो वह मेंट होती है लेकिन इस एसे रोपई करने से आपक ह करपतवार लिए व करने निकाल सकते हो और यह दूर लगा सकते ओ इसमें तो यह बहुत ही आराम दाई के यह रोपई है और अराम दाई कि यह फोमारा की शिंच है और इसमें फानिकि बहुत ही बच्चत होगी और यह आप देख रहे हो कि यह जो पोदा है यह 19 दिन का पोदा है बहुत ही अच्छी बढ़वार होती है और इसमें बहुत ही यह उगाव है वो भी अच्छा यह जो आप देख रहे हो arise आते हूं आप हुआरा लाइन की शिम्चाई खेट में शुरू करते हैं तो यदि खेट की लंबई है वो उत्तर से दक्षिन है तो आप पहली लाइन है वो पर्चम दिशा की शिमा के पास रखके और सुर्वात करें क्योंकि गर्मे में जो हवायां चलती है उनसे ये पानी है वो पूर्व की ओर जदा भी करता है और इसमें आपको जो बीज की रोपाई करनी है वो आपको पाली के पूर्व की ओर करनी है जो मैं पहले बापको बताया था कि जो चार से छे अंगल पाली सिकर से नीच करनी है और ये जो दोरी पाली है इनके पूर्व की ओर यदि आप के खेत की लंबाई पूरफ से पर्चम की ओर हो तो इनकी रोपाई है वो आप उत्तर में करना दक्षिन में नहीं करना क्योंकि पाड़ी की लंबाई है वो पूरफ से पर्चम होगी तो इनकी रोपाई है वो उत्तर के साइड में करनी है और फुमारा की लाइन है वो आपको उत्तर की साइड में लगाने हैं तो रातियों यह जो आप देख रहे हो यह खुमारा के सिंच्चाई है और मैं यह सिंच्चाई 2002 से हमारा से खेती कर रहा हूं और इनकी अच्छी पेदावार होती है जो 6-8 सातियों आप हमारे पिछली साल की जो कपास की खेती हमारा उनके भी वीडियो आप हमारे कर्सी ग्यान यूटूब चैनल में जाकर देख सकते हो और लाइव वीडियो भी है और वीडियो अपलोड की हुए भी हैं तो यह आप